नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ कर रहे थे। आपका जो इकाई तीन साहित्यशास्त्र से रिलेटेड है, इससे पहले हमने दो प्रश्नोत्तरियाँ कर ली हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके जो हमारी मॉक टेस्ट के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। साहित्यशास्त्र से रिलेटेड हमारी दो जो मॉक टेस्ट वहाँ पर हो हमने डाल दिए हैं और इसके अलावा अन्य भी बहुत सारे मॉक टेस्ट की वीडियोस आपको वहाँ पर उपलब्ध करवा दी जाएंगी या करवा दी गई हैं, तो आपके लिए वो भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली हैं, तो आप एक बार उनको ज़रूर देखिएगा। साहित्यशास्त्र में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली थी और बहुत सारे संप्रदायों के बारे में पढ़ लिया, पढ़ लिया था। फिलहाल अब हमें सिर्फ औचित्य संप्रदाय और रीति संप्रदाय के बारे में पढ़ना बाकी रह गया है। बाकी लगभग हमने जो भारतीय काव्यशास्त्र है वो कंप्लीट कर लिया है। तो इसमें देखिए, जहाँ तक हमने आज तक इसमें स्टडी किया है आपके साहित्यशास्त्र को, उसी से रिलेटेड हमने प्रश्न आज रखे हैं और इससे पहले जो चालीस, सॉरी, तीस प्रश्न हम कर चुके हैं दो प्रश्नोत्तरियों में। आज हम इकतीस से लेकर के पैंतालीस तक के जो प्रश्न हैं इनको discuss करने जा रहे हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देख लेते हैं प्रश्न संख्या इकतीस। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये पूछा गया है कि अर्थोपक्षेपक क्या हैं। तो देखिए, अर्थोपक्षेपक के से हम क्या समझते हैं। हालांकि ये आपके जो काव्यशास्त्र है उसके अंतर्गत ही आएगा। आपके जो ध्वनि सिद्धांत है उसमें भी हमने इसको अच्छे तरीके से हालांकि discuss नहीं किया था, लेकिन फिर भी मैंने ये प्रश्न इसलिए यहाँ पर रख दिया आप लोगों के लिए क्योंकि आपका जो साहित्य शास्त्र है उसमें कहीं ना कहीं इस तरीके के प्रश्न आपने देखा ही होगा। या हालांकि ये नाटक के अंतर्गत आता है, जो आपके काव्य के जो रूपक हैं, उपरूपक हैं, उनके भेदों के अंतर्गत इसको लिया जाता है। ठीक है, तो वहाँ पर देखिए अर्थोपक्षेपक का प्रश्न रखा गया है कि अर्थोप-, अर्थोपक्षेपक क्या होता है। तो विकल्प हैं अभिनय, स्वस्वर गायन या फिर पूर्वाभ्यास या फिर सूचना। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका सूचना। विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होता है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि अर्थोपक्षेपक होता क्या है। तो आपने देखा होगा कि आप जब नाटक देखते हैं तो नाटक में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका आपको अभिनय करके जिनको नहीं बताया जा सकता। तो देखिए फिर उनको हम कैसे करते हैं। तो यहाँ पर अर्थोपक्षेपक के बारे में थोड़ी सी चीज़ लिख दी गई है कि नाटक का अभिनय होता है पर कुछ बातें ऐसी होती हैं जिनका रंगमंच पर अभिनय नहीं किया जाता, उनकी केवल सूचना ही दी जाती है। तो देखिए आपने देखा होगा कि जैसे नाटक चल रहा है, पीछे से कुछ हम चीज़ बता देते हैं कि अब ऐसा हो रहा है, है ना, कि ये इस चीज़ को कहा गया है। तो वही जो हम बैकस्टेज से सूचना देते हैं उसी सूचना देने को ही क्या कहा जाता है, नाट्यशास्त्र में अर्थोपक्षेपक कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि अर्थोपक्षेपक का मतलब क्या होता है। और अर्थोपक्षेपक के पांच भेद होते हैं। तो पांच भेद कौन से हैं, ये हालांकि पहले हमने किसी मॉक टेस्ट में इस प्रश्न को भी कर लिया था, तो वहां पर हमने विस्तार से इनके बारे में discuss किया हुआ था कि क्या विष्कम्भक होता है, क्या प्रवेशक होता है और चूलिका, अंकास्य और अंकावतार क्या-क्या होता है। तो ये चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए। अर्थोपक्षेपक कहते हैं उसको, है ना।
और अर्थोपक्षेपक के कितने भेद हैं? इसके पांच भेद माने जाते हैं। तो ये था हमारा पहला प्रश्न कि अर्थोपक्षेपक क्या होते हैं। तो ये सूचना को कहा जाता है अर्थोपक्षेपक। सूचना किसके अंतर्गत? जो आपके नाटक में अभिनय के दौरान दी जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या बत्तीस। तो इसमें ये पूछा गया है सही क्रम से रखने को कहा गया है। तो देखिए सही क्रम भारतीय नाट्यशास्त्र, काव्य में रहस्यवाद, साहित्य की नया साहित्य और नए प्रश्न। तो ये जो आपकी रचनाएं हैं देखिए ये सब की सब क्या है, आलोचनात्मक कृतियां हैं और इनके जो रचनाकार हैं इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि ये किसने लिखा है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम सबसे पहले भारतीय नाट्यशास्त्र की बात करें तो इस तरीके के जो प्रश्न हैं देखिए जो आपको क्रमानुसार लगाने को आते हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रश्न इस तरीके से पूछे जाते हैं। तो इन प्रश्नों को करने के लिए आपको एक तो जब हम कोई भी चीज़ पढ़ते हैं उस वक्त बिल्कुल समझ के पढ़ें और सोच के पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि जैसे जैसे जहाँ जहाँ हमारे पास जितनी डेट्स आती रहेंगी उनको अगर हम सिलसिलेवार तरीके से याद करते रहेंगे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। ये मैंने इसलिए रखा है यहाँ पर क्योंकि जो भी आपके देखिए इस तरीके का प्रश्न होता है, क्योंकि जो भी ये रचनाएं हैं ये सब के सब किसके ऊपर लिखी गई हैं, जो आपका काव्य है या साहित्य है उसके ऊपर इन रचनाओं को लिखा गया है। ठीक है, और ये हमारे काव्यशास्त्र से रिलेटेड कहीं ना कहीं मिलती जुलती है, इसीलिए ये प्रश्न यहाँ पर रखा गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले है देखिए भारतीय नाट्यशास्त्र। भारतीय नाट्यशास्त्र, तो भारतीय नाट्यशास्त्र का जो रचना काल है देखिए ये कब माना जाता है, ये 1926 में माना गया है। ठीक है, और इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो कौन है, बाबू श्याम सुंदर दास जी हैं। और काव्य में रहस्यवाद तो ये किसने लिखा है, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचनात्मक कृति है और इसमें इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में इसकी रचना की है। तो फिलहाल ये जो ऑप्शन है वो सही लग रहा है। और इसके पश्चात जो तीसरी रचना है देखिए साहित्यिकी, तो साहित्यिकी के रचनाकार कौन है, यह है देखिए शांति प्रिय द्विवेदी। तो शांति प्रिय द्विवेदी जी ने इसको कब लिखा था, ये उन्नीस सौ अठतीस की रचना मानी जाती है। और लास्ट में नया साहित्य नए प्रश्न, तो ये है नंद दुलारे वाजपेयी जी की आलोचनात्मक कृति और इसका जो रचना काल है देखिए ये है 55। ठीक है, तो 1955 में इसको लिखा गया था और यही इसका जो सही क्रम माना जाता है। ठीक है, तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए एक चीज़ ये है कि आपने अभी तक हमने काव्यशास्त्र के बारे में पढ़ा है और इसके ऊपर बहुत सारी जैसे रचनाएं या इस तरीके की आलोचनात्मक कृतियां अगर लिखी गई हों तो उसके बारे में भी पता होना चाहिए, उनको भी आपको क्रमानुसार पूछा जा सकता है, है ना, क्योंकि भारतीय जो चिंतक हैं उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें काव्य के ऊपर या नाट्यशास्त्र के ऊपर कही हुई हैं। चलिए ये था प्रश्न नंबर बत्तीस और अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तैंतीस है। देखिए आनंदवर्धन ने बोधा किसको कहा है, तो ये प्रश्न यहाँ पर आगे से थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है कि आनंदवर्धन ने बोधा किसे कहा है।
ठीक है, तो देखिए वाच्यार्थ को जानने जान लेने वाले व्यक्ति को, या फिर व्यंग्यार्थ को जान लेने वाले व्यक्ति को, या फिर वाचक के भाव को समझने वाले व्यक्ति को कहा है, या फिर उपरोक्त में से सभी। तो देखिए आनंदवर्धन ने बोधा किसको कहा है? तो सबसे पहली बात तो यह है कि आनंदवर्धन ने क्या चीज़ मानी है कि ध्वनि को ही ये काव्य की आत्मा मानते हैं। और आनंदवर्धन की जो प्रमुख रचना कौन सी मानी जाती है वो है आपकी ध्वन्यालोक। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि आपका जो प्रश्न है बोधा, तो बोधा इन्होंने किसको कहा है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा, इसका एग्जैक्ट जो उत्तर है वो है विकल्प नंबर एक। ठीक है, वाच्यार्थ को जो जान लेता है उसी को इन्होंने क्या कहा है, व्यक्ति को ये बोधा के नाम से कहते हैं। ठीक है, जबकि जो अगर आप व्यंग्यार्थ को जान लेने वाले व्यक्ति को कहेंगे तो उसका क्या नाम दिया है, देखिए उसको इन्होंने सहृदय माना है। ठीक है, तो ये चीज़ हो सकता है आपसे पूछी जाए इस तरीके से, तो इसलिए आपने इसके लिए तैयार रहना है। और जो आपका वाचक है उसके भाव को समझने वाले व्यक्ति को इन्होंने कुछ भी नहीं बोला है। सिंपली यहाँ पर व्यंग्यार्थ और वाच्यार्थ की इन्होंने बात की है और व्यंग्यार्थ को जान लेने वाले को ही इन्होंने क्या, सॉरी वाच्यार्थ को जान लेने वाले व्यक्ति को कहा है बोधा। ठीक है, और आपका जो व्यंग्यार्थ को जान लेता है वो ही आपका सहृदय इन्होंने कहा है। ठीक है, और एक चीज़ और हमने कही थी कि हर एक व्यक्ति को क्या बोलते हैं कि सहृदय नहीं कहा जा सकता है ना। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या चौंतीस। तो इसमें ये थोड़ी सी हम इससे पहले इसकी थोड़ा व्याख्या देख लेते हैं इस प्रश्न की। आनंदवर्धन ने वाच्यार्थ को जान लेने वाले व्यक्ति को बोधा और व्यंग्यार्थ को जान लेने वाले व्यक्ति को सहृदय माना है। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी है। देखिए काव्य में व्यंग्यार्थ ध्वनि के होने से होने को अनिवार्य घोषित किया गया है। तो ये कहते हैं कि व्यंग्यार्थ जो ध्वनि है उसको होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और व्यंग्यार्थ और वाच्यार्थ क्या है ये हमने इससे पहले जो ध्वनि के ऊपर हमारा एक लेक्चर पूरा का पूरा बना हुआ है, लगभग तीस पैंतीस मिनट का पूरा का पूरा लेक्चर हमने तैयार किया है, जिसमें ध्वनि से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हमने discuss कर ली है और क्या काव्य में व्यंग्यार्थ होता है, वाच्यार्थ होता है, ये हमने बहुत अच्छे तरीके से उसमें विस्तार से बताया हुआ है। तो आप वो वाला लेक्चर एक बार ज़रूर देख लें ताकि आपको किसी तरीके का कन्फ्यूज़न ना रहे। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहते हैं कि काव्य में जो व्यंग्यार्थ या ध्वनि है उसके होने का अनिवार्य इन्होंने होने को अनिवार्य घोषित किया गया है। इनके मतानुसार ध्वनि के अभाव में कोई भी सार्थक कथन काव्य नहीं हो सकता, वह लोक वार्ता या शास्त्र कथन ही होगा। तो ये क्या मानते हैं देखिए कि जो आपका ध्वनि के अभाव में, तो ध्वनि इन्होंने किसको माना था, जो आपका व्यंग्यार्थ है उसको ये ध्वनि मानते थे। ठीक है, जो अलग अर्थ उसमें छुपा होता है, है ना, जो विशिष्ट अर्थ छुपा होता है, जिसको उक्ति वैचित्र्य भी कई नाम देते हैं। और चमत्कारपूर्ण जो बात है वो क्या है, उसके अभाव में कोई भी जो काव्य माना जाता है वो क्या है, निरर्थक है, है ना, सार्थक वो नहीं हो सकता, वह लोकवार्ता या शास्त्र कथन ही होगा। तो ये कौन मानते हैं, ये आनंदवर्धन जी मानते हैं। तो ये था इस प्रश्न के बारे में थोड़ी सी और जानकारी। आगे अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या चौंतीस। तो देखिए ध्वन्यालोक लोचन किसकी कृति है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभिनव गुप्त भी है, राजशेखर भी है और आनंदवर्धन भी है और विश्वनाथ भी है। तो ध्वन्यालोक लोचन तो ये किसकी कृति थी? ये अगर टीका की बात करें तो आनंदवर्धन की जो ध्वन्यालोक है देखिए उस पर ये टीका लिखी गई थी। तो किसने लिखी थी? ये अभिनव गुप्त ने। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। तो कई बार इनको मिलान में आपको दे दिया जाएगा, तो इसमें थोड़ा सा आपने कंफ्यूज नहीं होना है कि ये किसकी रचना है। तो ध्वन्यालोक लोचन की अगर बात करें तो ये इसकी टीका है, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या पैंतीस, व्यंजना की प्रधानता के आधार पर ध्वनि सिद्धांत के अंतर्गत काव्य के कितने भेद किए गए हैं? तो देखिए प्रश्न ये पूछा गया है कि व्यंजना की प्रधानता के आधार पर ध्वनि सिद्धांत के अंतर्गत काव्य के कितने भेद किए गए हैं। तो ध्वनि सिद्धांत के अगर, अंतर्गत अगर हम बात करें कि काव्य के भेद कितने हैं तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो तीन होना चाहिए, ठीक है। तो वो तीन भेद कौन कौन से हैं ये हम आगे देख लेते हैं। देखिए प्रश्न, इस प्रश्न की व्याख्या में तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए जो तीन भेद माने गए हैं वो है आपका ध्वनि काव्य। तो देखिए अब ध्वनि काव्य है, गुणीभूत व्यंग्य है या फिर अवर काव्य है, ये तीन भेद माने गए हैं, है ना। तो इसमें से जो पहला है ध्वनि काव्य, तो ध्वनि काव्य किसे कहते हैं? जिस काव्य में वाच्यार्थ से अधिक चमत्कारपूर्ण व्यंग्यार्थ होता है वह ध्वनि काव्य है। तो देखिए इस वाच्यार्थ और व्यंग्यार्थ को समझने के लिए हमने एक उदाहरण दिया था आपको कि जिस तरीके से गंगा में गांव है, है ना, जब पवित्र गांव का हमने उदाहरण दिया था, तो उस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझते हैं, ये हम पहले ही discuss कर चुके हैं, ठीक है। तो जिस काव्य में वाच्यार्थ से अधिक जो साधारण सी बात है, है ना, मतलब जैसे जिस चीज़ को लिखा गया है वैसे ही अगर समझा जा रहा है तो वो क्या है, वो वाच्यार्थ है, है ना। उससे अधिक क्या आपका चमत्कारपूर्ण व्यंग्यार्थ होता है, वह ध्वनि काव्य माना जाता है और इसे उच्च कोटि का काव्य माना जाता है। तो ध्वनि काव्य को क्या माना जाता है, उच्च कोटि का काव्य माना जाता है। ये चीज़ समझ में हमें रखना ज़रूरी है क्योंकि ध्वनि काव्य के अंतर्गत जो है, सॉरी, ध्वनि में काव्य के कितने भेद माने गए हैं, तीन माने गए, और जिनमें से ध्वनि काव्य है वो पहले स्थान पर रखा जाता है, उच्च कोटि का जिसको माना जाता है। दूसरा आता आपका गुणीभूत व्यंग्य, तो जहां पर वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ गौण या कम चमत्कार जिसमें होता है, तो पहले में चमत्कार ज़्यादा रहेगा, है ना। दूसरे में क्या कह रहे हैं ये गुणीभूत व्यंग्य में कि वहाँ वाच्यार्थ की अपेक्षा व्यंग्यार्थ थोड़ा सा कम उसको तवज्जो दी जाएगी, वो है आपका गुणीभूत व्यंग्य। और ये जो है मध्यम कोटि का इसको काव्य माना जाता है। तीसरा आता है आपका अवर काव्य। तो अवर काव्य को साधारण काव्य भी कहा जाता है। तो यहाँ पर व्यंग्यार्थ बिल्कुल भी नहीं होता है, कोई अलग अर्थ इसमें नहीं होता है, सिंपल साइज को रख दिया जाता है कि ये इस तरीके से जो बात है वही है, उसका एक ही अर्थ है। ठीक है, तो ये आता है आपका अवर काव्य या इसको साधारण काव्य भी कहते हैं। तो ये थे काव्य के अंतर्गत आने वाले तीन भेद कौन-कौन से माने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या छत्तीस है। देखिए, ध्वनि विरोधी आचार्यों में अलंकार और औचित्य को महत्व देने वाले आचार्यों को आनंदवर्धन ने क्या नाम दिया है? तो एक चीज़ तो आपने ये याद रख लेना है कि जो ध्वनि विरोधी आचार्य थे, आनंदवर्धन ने क्या किया, उनको तीन भेद या उनके तीन भाग उन्होंने किए हैं। तो वो तीन भाग कौन-कौन से हैं? एक तो भुक्तिवादी है, एक अनिर्वचनीयतावादी है और तीसरा है अभाववादी। तो ये तीन भेद किसने किए हैं? ये आनंदवर्धन ने किए हैं, जो जो ध्वनि सिद्धांत के विरोधी रहे हैं आचार्य। तो यहाँ पर प्रश्न देखिए क्या पूछा गया है कि अलंकार और औचित्य को जो महत्व देने वाले हैं आचार्य हैं, उन्होंने उनको आनंदवर्धन ने क्या नाम दिया है? तो देखिए उनको जो आनंदवर्धन ने नाम दिया है वो दिया है अभाववादी आचार्य। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा कि वो आचार्य है अभाववादी। तो देखिए इसमें इन्होंने किस किस को रखा है, जैसे आपके अलंकार और रीति को जो महत्व देने वाले आचार्य हैं भामा, दंडी, उद्भट और वामन। तो ये है आपके अभाववादी आचार्यों के अंतर्गत। जो भुक्तिवादी इन्होंने रखे हैं, देखिए भुक्तिवादी जो आचार्य वो कौन-कौन से हैं, तो इसमें सबसे पहले है देखिए कि आपका जो व्यंजना शब्द शक्ति को न मानकर लक्षणा को जो महत्व देने वाले हैं, ठीक है, तो उनको इन्होंने क्या माना है कि वो भुक्तिवादी हैं, जो किसको मानते हैं, व्यंजना शब्द शक्ति को ना मानकर लक्षणा को वो ज़्यादा महत्व देते हैं। ठीक है, तो इसीलिए इन्होंने इसको क्या कहा, भुक्तिवादी कहा, जिसमें मुकुल भट्ट इत्यादि आचार्यों के नाम आते हैं। फिर आता है अनिर्वचनीयतावादी। तो अनिर्वचनीयतावादी का मतलब क्या है, देखिए ये जो तीसरे नंबर पर आते हैं ये, तो इसमें जो व्यंग्यार्थ है या जो ध्वनि की बात कह रहे हैं, जो हम चमत्कार की बात कह रहे थे आपके काव्य में होने की, तो जो आपका व्यंग्यार्थ है उसको अनिर्वचनीय या जिसकी व्याख्या ना हो सके, अनिर्वचनीय मतलब निर्वचन जो बोला ना जा सके, है ना, इस तरीके से आपने याद रखना है, है ना। जो ये मानते हैं कि जिसकी व्याख्या नहीं हो सकती वही आचार्य इन्होंने किस में रखे हैं, अनिर्वचनीयतावादी श्रेणी में रखे हैं। ठीक है, तो ये हैं आपके अलग अलग, देखिए आनंदवर्धन ने तीन श्रेणियों में इनको विभाजित किया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर था वो था अभाववादी। तो अभाववादी में आते हैं आपके अलंकार और औचित्य को महत्व देने वाले। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या सैंतीस, स्थापना और तर्क। तो देखिए स्थापना और तर्क वाले प्रश्न भी आपको बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं यूजीसी नेट की परीक्षा में, तो इनको भी समझना बहुत ज़रूरी है। कई बार ये आपकी जो परसेंटेज है उसको ऊपर नीचे करने में अपनी अहम भूमिका निभाते हैं और बहुत सारे विद्यार्थी इन प्रश्नों को गलत कर जाते हैं। तो इसलिए इन प्रश्नों को सही करने का एक तरीका वो यही है कि एक तो आप समझ के पढ़ें जो भी आप चीज़ पढ़ रहे हैं, है ना।
जब आप किसी चीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं तो गाइड को छूने से पहले थोड़ा सा आपके पास जो जैसे आपकी साहित्यशास्त्र से रिलेटेड या काव्यशास्त्र से रिलेटेड कुछ एक निबंध हैं या फिर कुछ एक और चीज़ें आपके पास हैं, उनको सही तरीके से पढ़ लें, है ना। तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें समझ आ जाएंगी। जैसे अगर आप रीति, अलंकार, औचित्य संप्रदायों के बारे में या जो आपके काव्य गुण हैं, काव्य दोष हैं, उनके बारे में छोटी-छोटी चीज़ें भी अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ से आपको इन चीज़ों को समझने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। तो आपका जो इकाई तीन है साहित्यशास्त्र, मैंने पहले भी कहा था कि स्थापना और तर्क के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका यूनिट है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा प्रश्न रखा गया है कि गुण रस के धर्म होते हैं और तर्क ये दिया है कि यह कथन आनंदवर्धन का है। तो ये दोनों कथन क्या हैं, बिल्कुल सही हैं। तो उन्होंने जब हम ध्वनि संप्रदाय के बारे में पढ़ रहे थे, देखिए आनंदवर्धन के, वहाँ पर अच्छे तरीके से समझा था हमने कि जो गुण हैं वो रस के ही धर्म उन्होंने माने हैं। लेकिन इन्होंने आगे क्या कहा था कि जो आत्मा किसको कहा इन्होंने, वो ध्वनि को ही कहा था। ये आनंदवर्धन का कथन है। तो दोनों ही कथन क्या है इसमें, स्थापना और तर्क क्या है, अपने आप में सही हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी है। प्रश्न नंबर सैंतीस का जो सही उत्तर होगा ये विकल्प नंबर चार होगा। चलिए अगला प्रश्न ले, देख लेते हैं। प्रश्न संख्या थर्टी एट है। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये रिपीट हो गया है मुझसे, हालांकि मैं इस प्रश्न को रखना नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी यहाँ पर इसको रख दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर काव्यादर्श है, ध्वन्यालोक है, काव्य मीमांसा है, वक्रोक्ति जीवितम है। तो ये बहुत साधारण सा प्रश्न है, आप चाहें तो कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं। इसका उत्तर मैं आपके ऊपर ही छोड़ता हूँ कि आपके अनुसार इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। तो चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या उनतालीस है। देखिए भाषाभूषण की रचना किस ग्रंथ के आधार पर की गई है। तो ये प्रश्न भी आपका रिलेटेड है, आपका रीति के काल के अंतर्गत भी इस प्रश्न को पूछा जा सकता है, या फिर आपको जो है आपके इकाई तीन साहित्य शास्त्र के अंतर्गत भी इसको पूछा जा सकता है। तो देखिए अगर भाषा भूषण की बात की जाए तो ये किसकी रचना है, सबसे पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि जो महाराज जसवंत सिंह हुए हैं ये आपके रीतिकालीन कवि हैं। देखिए उन्होंने जो आपके रीतिबद्ध कवि है उसके अंतर्गत ये आते हैं। ठीक है, तो भाषाभूषण महाराज जसवंत सिंह की रचना है। एक चीज़ तो यहाँ से हमें खुद ही क्लियर हो गई। ये कहते हैं कि इसकी रचना किस ग्रंथ के आधार पर की गई है। तो आपका नाट्यशास्त्र भरत मुनि का है, नाट्य दर्पण किसका है ये भी आपको पता होना चाहिए, है ना। फिर आपका साहित्य दर्पण है और फिर आपका चंद्रालोक है। अब इनमें से किस ग्रंथ का के आधार पर इसकी रचना की गई है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो कौन सा है, विकल्प नंबर जो चार है देखिए इसमें, वो इसका सही उत्तर माना जा सकता है। क्यों? क्योंकि जो चंद्रालोक है ये किसकी रचना है, ये है आपके जो जयदेव हुए हैं उनकी ये रचना मानी जाती है।
ठीक है, तो सही उत्तर है इसका चंद्रालोक। ठीक है, विकल्प नंबर देखिए कौन सा होगा इसमें, विकल्प नंबर चार चंद्रालोक। ठीक है, और जो भाषा भूषण है देखिए ये एक अलंकार ग्रंथ है, ये भी हमें पता होनी चाहिए कि ये किस तरीके का ग्रंथ है। देखिए ऐसे प्रश्न जो है आपको रीतिकाल से पूछे जाते हैं। अलंकार निरूपक है, सर्वांग निरूपक है, या फिर आपका जो छंद निरूपक ग्रंथ है, इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। तो भाषा भूषण का जो आधार ग्रंथ है ये जयदेव कृत जो चंद्रालोक है देखिए उसको माना जाता है। और जयदेव का समय कब था, ये तेरहवीं शती के आसपास माने जाते हैं। ठीक है, जिस तरीके से जो आपका चंद्रालोक है देखिए उसमें क्या किया है कि एक श्लोक, एक ही श्लोक में लक्षण और उदाहरण दोनों हैं। ठीक वैसे ही आपके भाषा भूषण में भी एक ही दोहे से आपके लक्षण और उदाहरण प्रस्तुत किए गए हैं। ये इनमें क्या है, कॉमन सी चीज़ मानी जाती है। ठीक है, तो अगर हम बात करें देखिए यहाँ पर जो रचना है नाट्य दर्पण की, तो नाट्य दर्पण की जो रचनाकार हैं ये कौन है, ये हैं आपके विद्यानाथ। ठीक है, तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है विद्याधर और विद्यानाथ में। अगर विद्याधर होगा तो विद्याधर की जो रचना एकावली है और विद्यानाथ की जो रचना है वो कौन सी है, नाट्य दर्पण है। तो सही जो उत्तर है वो कौन सा होगा यहाँ पर आपका विद्याधर, सॉरी विद्यानाथ। ठीक है, तो विद्यानाथ का नाट्य दर्पण है और चंद्रालोक किसकी है, ये जयदेव की कृति मानी जाती है। तो ये था प्रश्न नंबर उनतालीस। अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या चालीस है। देखिए इसमें पूछा है ध्वनि सिद्धांत का प्रबल विरोधी आचार्य इनमें से कौन है। तो ध्वनि सिद्धांत के ऊपर देखिए पूरा का पूरा लेक्चर है, वहाँ पर अच्छे से हमने discuss इस चीज़ को किया हुआ है। आप एक बार चाहें तो उस लेक्चर को ज़रूर देखें क्योंकि वहाँ से भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है। तो यहाँ पर पूछा यह गया है कि इसका प्रबल विरोधी आचार्य कौन है, तो अभिनव गुप्त थे, ये तो आपके ध्वनि सिद्धांत के समर्थक थे ना कि विरोधी थे। अगर हम बात करें प्रतिहारेंदु राज की, तो यही क्या माने जाते हैं, सबसे प्रबल विरोधी इसके माने जाते हैं। मम्मट और विद्याधर ने क्या माना है कि ये ध्वनि सिद्धांत को मानते थे। ठीक है, तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर किसको माना जाएगा, यह है आपका प्रतिहारेंदु राज। तो इन्होंने क्या किया है, ध्वनि सिद्धांत का विरोध किया हुआ है। चलिए इसके अलावा और भी बहुत सारे जो विद्वान होंगे जिन्होंने ध्वनि सिद्धांत का विरोध किया है, उसके बारे में अगर आप विस्तार से जानना चाहते हैं तो आप एक बार ध्वनि सिद्धांत के ऊपर हमारे जो लेक्चर है उसको जरूर देखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या इकतालीस, अदोषो सगुणो सलंकारो च शब्दार्थो काव्यम। ठीक है, तो ये पंक्तियां किसकी हैं? तो यहाँ पर देखिए बहुत ही सिंपल सी पंक्तियां हैं ये, और इन पंक्तियों को जब हम काव्य लक्षणों के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर अच्छे तरीके से समझा था कि ये किसने कही है। देखिए अदोषो, अदोष का मतलब है बिना दोष के, है ना, जिसमें गुण हो। ठीक है, सगुण सालंकारो च शब्दार्थो काव्यम, तो ये पंक्तियां किसने कही हैं? एक चीज़ तो आपको समझ आ गई कि ये किसके संबंध में है, ये है काव्य लक्षण के संबंध में। ठीक है, मतलब दोषहीन गुण एवं अलंकार जो सहित शब्दार्थ है वही क्या है, वो काव्य है। तो अगर हम भामह की बात करें तो भामह ने तो कहा कि शब्दार्थों सहित वाक्य काव्यम गद्यम पद्यम च त्वदिधा। ठीक है, तो ये भामह ने कहा था कि शब्द और अर्थ के सहित जो है वही काव्य होता है। लेकिन यहाँ पर पूछा है अदोषो सगुणो अलंकारो। अगर हम वामन की बात करें तो वामन ने कौन सा दिया था, तो वामन ने देखिए कौन सा बोला उन्होंने, काव्य शब्दो अयम गुणालंकारो साहित्य शब्दार्थो वर्तते। तो वामन ने माना है कि गुण एवं अलंकार से संयुक्त शब्दार्थ को क्या कहते हैं, वाक्य कहते हैं। तो यहाँ पर है देखिए आपका कि जो दोषहीन गुण एवं अलंकार सहित हो वही काव्य है। ठीक है, तो अगर हम मम्मट की बात करें तो मम्मट ने भी सिमिलर सी बात कही, शब्द और अर्थ संगति जिसमें दोष ना हो वही क्या होता है, गुणों से युक्त जो है कभी-कभी अनलंकृत भी होता है वो वही काव्य है। ये कहते हैं कि वो अनलंकृत भी हो सकता है, ये मम्मट ने कहा है। तो यहाँ पर ये बात भी गलत है कि ये मम्मट ने ये चीज़ नहीं कही है अदोषो सगुणों। तो ये किसने कहा है, ये हेमचंद्र जी ने कहा है, बिल्कुल सही बात है। हेमचंद्र ने ही कहा था कि जो दोषहीन गुण एवं अलंकार जो सहित शब्दार्थ है वही काव्य है। ठीक है, हेमचंद्र और किस नाम से जाना चाहते हैं, ये प्राकृत के पाणिनि भी इनको कहा जाता है। लेकिन इसके अलावा जो इनकी और जो रचनाएं देखिए, हेमचंद्र शब्द अनुशासन ये बहुत महत्वपूर्ण इनकी रचना है, और ये भी इन्होंने लिखी हुई है। ठीक है, तो काव्य के ऊपर जो काव्य लक्षण है उसके ऊपर इनकी ये प्रमुख पंक्ति मानी जाती है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका हेमचंद्र। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 42 है। देखिए, किस रस के अधिष्ठाता ब्रह्मा माने जाते हैं? तो देखिए यहाँ पर प्रश्न क्या पूछा गया है कि आपका जितने भी रस हैं उससे रिलेटेड कोई ना कोई आपके जो देवता एक माने गए हैं, प्रत्येक रस में किसी न किसी को देवता माना गया है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम बात करें सबसे पहले अद्भुत रस की, तो जो अद्भुत रस के देवता माने जाते हैं वही कौन है आपके, वो ब्रह्मा माने जाते हैं। देखिए अगर हम बात करें इसके पश्चात जो आपका करुण रस है, ठीक है, तो करुण रस के जो देवता या करुण रस के जो अधिष्ठाता माना जाता है वो किसको माना गया है, ये यम को माना गया है। ठीक है, जो यम राज है ना, देवता यम माने गए हैं करुण रस के, है ना, तो ये मैं यहाँ लिख देता हूँ यम है। ठीक है, फिर जो विभत्स रस माना जाता है, एक और रस देखिए, इन रसों के आपको स्थायी भाव के बारे में भी पता होना चाहिए। ठीक है, तो विभत्स रस का जो स्थायी भाव है ये किसको कहा जाता है, जुगुप्सा या घृणा को माना जाता है। और इसके जो देवता हैं देखिए वो कौन है, महाकाल हैं। ठीक है, तो किसके, विभत्स रस के महाकाल हैं। और आखिर में फिर आपका विकल्प है देखिए शांत रस, तो शांत रस के जो देवता किसको माना गया है, ये विष्णु को माना गया है। ठीक है, तो ये तो हो गए इनके देवता। और शांत रस का जो स्थायी भाव किसको माना जाता है, है ना, ये चीज़ भी है।
है ना, श्रृंगार, वीर और शांत की गणना, इनकी गणना किसमें की जाती है? प्रधान आपके जो रस हैं उनमें की जाती है। ठीक है, तो ये थे। और शांत रस का जो स्थायी भाव आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इसका स्थायी भाव क्या है, है ना, करुण रस का स्थायी भाव क्या है, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न जो है बहुत बार परीक्षा में पूछे गए हैं कि इनके स्थायी भाव से इनको मिलान के लिए कई बार पूछा जाता है। यहाँ पर मैंने प्रश्न थोड़ा सा हट के पूछा है कि इनके देवताओं से इनको आपने मैच करना था। चलिए इतना ठीक है, आगे हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 43, संप्रदायों को सही क्रम से रखिए। तो देखिए ये भी बहुत ही सिंपल और बहुत ही साधारण सा प्रश्न है। अगर आपने सही तरीके से इस जो हम साहित्यशास्त्र इकाई 3 की जो हमारी ये सीरीज चली है अच्छे तरीके से शुरुआत से अगर आप देख रहे हैं तो आपको इस प्रश्न को करने में ज़रा भी आपको कठिनाई या किसी तरीके की आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। तो सबसे पहले देखिए इसमें क्या है, रस संप्रदाय। तो रस संप्रदाय के अधिष्ठाता तो उनमें प्रवर्तक किसको कहा जाता है, तो वो है आपके देखिए आचार्य भरत मुनि, और जिनका समय दूसरी और तीसरी शती था। नेक्स्ट देखिए अलंकार संप्रदाय। ठीक है, तो अलंकार किसका था, ये भामह का था, तो छठवीं शताब्दी में था। ठीक है, तो विकल्प नंबर 1 ही इसका सही होगा। तो वामन थे, देखिए वामन ने रीति जो संप्रदाय था उसका इन्होंने क्या किया, प्रवर्तन किया, और ये 8वीं शती के आसपास विद्यमान थे। और इनकी जो प्रसिद्ध रचना कौन सी मानी जाती है देखिए वामन की, वो है काव्य अलंकार सूत्र। ठीक है, तो ये विकल्प नंबर 1 ही इसका सही है। और आखिर में जो आपका ध्वनि संप्रदाय है देखिए, तो ध्वनि सिद्धांत किसका है, ये अभी हम इसके बारे में ही discuss कर रहे थे, आनंदवर्धन का। तो आनंदवर्धन का जो समय है देखिए वो कौन सा था, ये था 9वीं शती। तो इनकी जो प्रसिद्ध रचना थी ध्वन्यालोक, है ना, तो वहीं से ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तन हुआ है। तो विकल्प नंबर 1 इसका सही होगा। तो देखिए इस तरीके से भी इस प्रश्न को पूछा जा सकता है कि आपके जो संप्रदाय हैं जो आपके साहित्य शास्त्र के अंतर्गत आते हैं वो आपको क्रमानुसार रखने को कहा जा सकता है। तो इनके जो रचना काल है, है ना, वो आपको याद होना चाहिए। तो विकल्प नंबर 1 इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 44, वीर रस का भेद नहीं है। तो देखिए वीर रस के मेनली पहले कितने भेद होते हैं ये तो आपको पता होना चाहिए। अगर हम वीर रस के भेदों और इसके भेदों की बात करें तो मेनली इसके 4 ही भेद हैं। तो देखिए 4 भेद कौन-कौन से हैं, युद्धवीर, दयावीर, धर्मवीर या फिर कर्मवीर। तो यहाँ पर एक भेद इसमें से ऐसा है जो इसमें नहीं है। ठीक है, तो वीर जो रस माना जाता है ये प्रधान रस में से एक माने जाते हैं, और इसके जो देवता किसको माना गया है देखिए ये महेंद्र को माना जाता है। अगर हम इसके वर्ण की बात करें तो सोने के समान जो गौर है उसको इसका वर्ण माना जाता है। और रसों के ऊपर या रस के भेदों के ऊपर भी एक कंप्लीट हमारा लेक्चर है, वहाँ पर हमने अच्छे तरीके से इनको discuss किया हुआ है। तो इसके जो 4 भेद हैं देखिए, एक तो युद्धवीर हो गया, दूसरा दयावीर हो गया, तीसरा धर्मवीर हो गया और चौथा आपका दानवीर हो गया।
ठीक है, तो यहाँ पर जो करमवीर है वो इसमें नहीं आएगा, तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। तो मेनली इसके कितने भेद हैं, चार भेद हैं वीर रस के। ठीक है, तो ये था प्रश्न नंबर चवालीस। अगला और आखिरी प्रश्न हम देख लेते हैं, ये स्थापना और तर्क से हमने इसको रखा है और प्रीवियस ईयर पेपर में इसको पूछा गया था, थोड़ा सा मैंने इसको घुमा फिरा के पूछा है। वीरता का अनुकरण नहीं किया जा सकता, क्या ये बात सच है? तो स्थापना अपने आप में क्या है, सही है कि वीरता का है अनुकरण नहीं किया जा सकता। ठीक है, जैसे हम किसी आपकी जो मन की जो सुंदरता है या मन का जो मन में जो चीज़ हमारी चल रही है, मन की जो प्रसन्नता है, उसको हम उसका अनुकरण नहीं कर सकते। ठीक वैसे ही आपकी जो वीरता का अनुकरण नहीं किया जा सकता, ये सही है, क्योंकि वीरता का संबंध शरीर के बल से अधिक होता है। तो ये कथन अपने आप में क्या है, गलत है। ठीक है, तो दोनों ही आपका जो एक कथन ए सही है और दूसरा आपका गलत है। ठीक है, तो ये थे आज के पूरे के पूरे पैंता इकतीस से लेकर के पैंतालीस तक के प्रश्न। इन प्रश्नों में अगर कहीं पर कुछ एक डाउट्स हैं या आपको लगता है कि ये प्रश्न गलत है या इसका उत्तर कुछ अलग होना चाहिए था, तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आपको प्रश्नोत्तरी कैसी लगी, आप ज़रूर हमें अपने फीडबैक दे सकते हैं। आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां पर भी हम इस तरीके के क्विज़ करते रहते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।